नमस्काल दोस्तों, मैसेल्फ सीमा सिंग, आज हम देखेंगे गुणगावा प्रोजेक्ट एंड इटावा पाइलट प्रोजेक्ट क्या है इनके बारे में हम समझेंगे तो पहले हम समझते हैं कि भारत में प्रसार कारी तथा सामुदाइक विकास को बढ़ावा देने के लिए निम्मिलिखित कारी को रुमो का सुभारम किया गया ठीक है भारत में जो प्रशार कारी है और तता सामुदाइक विकास को बढ़ावा देने के लिए निमिलिखित कारी करमों का सुभारन किया गया उसके अंदरकत मैंने ये दस कारी करमों को रखा है यह जो सारे कारी करम है इनको क्यों चलाया गया है प्रशार कार्य था था सामुदाईक विकास को बढ़ावा देने के लिए भारत में इन कार्य को रुमुको चलाए गया तो आज हम जो बात करेंगे इन दो कार्य को रुमुक के अंतरगत करेंगे गुणगावा प्रोजेक्ट और इटावा पाइलट प्रोजेक्ट ठीक है इन दो को देखेंगे फिर आगे आने वाली वीडियोस में हम आगे जो ये स्री निकेतन युजना महत्मा गादी मार्थंडम प्रोजेक्ट हैं इनको देखेंगे ठीक है तो आज हम देख रहे हैं पह एफ एल ब्रेनर के परियासु द्वारा 1920 में ग्रामीर विकास के निर्मित गुणगावा प्रोजेक्ट का सुभारम हुआ सरकारी इस्तर पर यह प्रत्थम परियास था ठीक है प्रत्थम कारेकरम था यह सरकारी स्तर का प्रत्थे कावं में एक बिलेज गायट के निक्ति की गई जो ग्रामिन तथा 202 की बीच मध्यस्ते की भूमिकाने भाता था जो गुणगावा प्रोजेक्ट है इसके अंतरगत क्या किया गया जितने भी गाउं इसके अंतरगत लेगे सभी गाउं में एक village guide की न्युक्ति की गई village guide क्या करता था? 200Q की बात ग्रामिनु तक पहचाता था और ग्रामिनु की बात 200Q तक पहचाता था ठीक है तो जो गुणगाओं प्रोजेक्ट है पंजाब के गुणगाओं नामक्चिल्डे से प्रारंबू हुआ है और स्री एफल ब्रेनर के परियासु द्वारा गुणगाओं प्रोजेक्ट के लक्षे के अगर हम बात करें तो ग्रामीन विलेज काइट के माध्यम से उन्न ठंग से खेती करने की तकनीकी बताना अच्छी किस्म के बीच उर्वरक आदी का परियोग नए ओजारों यंत्रों का परियोग उन्न तकनीकी का परियोग जैसी बाते संबन्दी थी जो गुरगाव प्रोजेक्ट के लक्षे थे ये क्या थे इन्होंने जो बिलेज काइट रखा था उस बिलेज काइट के माध्यम से गरामीनों को समझाते थे कि किस तरीके से हम अच्छी किस्म की बीजू का उर्वरक आदी का परियोग कर नए ओजारों का परियोग यंत्रो का परियोग कर किस तरीके से हम अपनी तकनीकी का उपयोग करके अपनी किर्सी को बढ़ा सकते हैं इसलिए इस बिलेज काइट की न्युक्ति की कही थी बिलेज काइट जो बिसे सक्यू की बाद ग्रामीनों तक पहुचा रहा था और ग्रामीनों की बाद बिसे सक्यू की तक सपाई करना लोगों में सपाई की आदत डलवाना ये गुलगावा प्रोजेक्ट के लक्षे था फिर थर्ड लक्षे क्या था बिलेजगाइट के द्वारा विसेशक्यू की राय एम जानकारी किर्सकू तक पहुचाना जो बिलेजगाइट उन्हों ने रखा प्रत जितने भी गाउं को लिया उन गाउं में एक बिलेजगाइट रखा और वो बिलेजगाइट क्या कर रहा है विसेशक्यू की जो भी राय है उसको किर्सकू तक पहुचा रहा है कि कौनसी खाद योज करने चाहिए कौनसा बीज अच्छा है तो इन बातों को वो ग्रामिलू तक था वो क्या है कि ग्रामिल स्वास्तों को उचा उठाना और जो काउं में संक्रमन होते हैं उन संक्रमनों से उनको बचाना था ठेक है तो गुड़गाव प्रोजेक्टर के अगर लक्षे की बात करें तो गुड़गाव प्रोजेक्टर का जो पहला लक्ष था वो ग्रामिल विलेज गायट के मात्यम से वो क्या करते थे जो ग्रामिन किर सकते उनको बीजू के बारे में खात के बारे में नई तक्निकी के बारे में जानकारी देते थे गंदे की से बचने सपाई के बारे में जानकारी देते थे विलेज गायट के द्वारा विसे से के राय एम जानकारी किर्सों को तक पहुचाना और ग्रामीन स्वास्ति इस्तर को उचा उठाने के लिए लोगों को संक्रामत बिमारी से बचाने के लिए उनको जानकारी ब्रदान करना था गुणगावा प्रोजेक्ट के लग्ष, ठीक है? ये तो हमने देख ला गोंगाव प्रोजेक्ट, अब हम देखेंगे इटावा पाइलट प्रोजेक्ट, इटावा पाइलट प्रोजेक्ट क्या है, इटावा उत्तर पर्देश में है, सन 1948 में इटावा पाइलट प्रोजेक्ट प्रारंब किया गया, इटावा पाइलट प्रियास था और जो इटावा पाइलट प्रोजेक्ट है ये स्वतंता प्राप्ति के पश्चात का ग्रामिन विकास की दसमें भारत सरकार का यहोग पहला कदम था ठीक है ये स्वतनता प्राप्ति के बाद है क्योंकि ये जो इटावा पाइलट प्रोजेक्ट है ये कब आया 1948 माया कारिकरम का संचालन अमेरिकी किसी विशेसे के लेफटिनेंट कर्नन एलबर्ट मेयन ने किया इटावा पाइलट प्रोजेक्ट का जो संचालन है वो किसने क्या लेफटिनेंट कर्नन ये क्या थे अमेरिकी किसी विशेसे के थे ठीक है लेफटिनेंट कर्नन अलबर्ण मेयन ने किया था गुलगावा प्रोजेक्ट एक पर्योग के रूप में चलाई गए थी इसका उद्देशी भोशी की ग्रामीन पिकास योजनाओं के संभावनाओं का पता लगाना तथा मार्ग दर्शन करना था इस प्रोजोक्ट में उन्नत पत्यती की खेती, पशुपालन, साक्षर्ता, जनस्वास्त, कुटिर उध्योग का पिकास इत्यादी पर बल दिया गया जिल्ला है, यहाँ पर यह कार्यकरम शुरू किया गया, 1948 में इसको शुरू किया गया, और इस स्वतंता प्राप्ति के पश्चात का प्रत्थम परियास था सरकार का, ठीक है, ग्रामीन विकास के लिए स्वतंता प्राप्ति के पश्चात का भारा सरकार का यह पहला कदम था इस कार्यकरम का संचालन किस ने किया इटावा पाइलट प्रोजेक्ट का संचालन अमेरिकी किसी भी से से के लेफटिनेंट का नर अलवेड मेर ने किया इटावा प्रोजेक्ट एक पर्योग के रूप में चलाए गया था इटावा जो पाइलट प्रोजेक्ट है इसको एक परियोग की रूप में चलाया गया जिसका उद्देशी क्या था ग्रामीन विकास की योजनाओं के संभावनाओं का पता लगाना तथा उनका मार्ग दर्शन करना ये इसका उद्देश्य था इस प्रोजेक्ट में किन बातु पर अधिक ध्यान दिया गया खेती पर ध्यान दिया गया पॉसु पालन शाक्ष्टता धन जण स्वास्त कुटीर उट्यों का विकास उत्याथी पर इसमें ध्यान दिया गया गुणगावा प्रोजेक्ट में हम देख रहे थे कि गुणगावा प्रोजेक्ट में किसमें ध्यान दिया जा रहा था अच्छी बीज पर अच्छी तक्निकों पर और क्या कहते हैं अच्छी खात पर उसमें ध्यान दिया जा रहा था अगर इटावा पाइले ट्रोजेक्टे की लक्षे की बात करें तो ग्रामीन विकास की संभावनाओं का पता लगाना तथा अनुकूल विकास कार्यकरम बनाना था। क्या आवशक्ता है उसके परती उनको जागरूग बनाना इस कार्यकरम का लक्षे था। उत्पादन बढ़ाने की उपाय को बताना उत्पादन हम कैसे बढ़ा सकते हैं इन उपायों को ग्रामीन को समझाना। सहकारिता सामुदाइक जीवन रक्षा समा सुधार के परती लोगों का बिबेग जगाना। जो ग्रामीन लोग थे उन लोगों को सहकारिता सामुदाइक जीवन रक्षा समा सुधार के परती लोगों में जागरूपता जगाना था। और ग्रामीन की रुची का पता लगाना तथा उनकी सूचना एकत्रित करना। जो इटावा पाइलेट प्रोजेक्ट का लक्षे था उसके अंतर का दिये भी आते हैं कि वो ग्रामीन लोगों का रुची का पता लगाते थे कि लोग क्या करना चाहरे हैं फिर उन सूचनाओं को वो एकत्रित करते थे फिर उसी के अनुकूल वो क्या करते थे योजना को ब बनाना ग्रामीन को उनके आवशक्ताओं के परती जागरो करना लोगों की विकास के परती विश्वास जगाना तथा उनको स्वालंबी बनाना किर्सी का कितना विकास हो है तथा उत्पादन कितनी बड़ी है इसका पता लगाना उत्पादन बढ़ाने के उपायों को बतान गरामिनु को और सहकारीता समुदाय जीमर रक्षा समा सुधार के परती लोगों का विवेग चगाना गरामिनु के रुची का पता लगाना तथा उनकी सूचना एकत्र करके जो योजना बनानी है जो कारेकरम बनाना है उनके गरामिनु के रुची के अनुसार बनाना ये सभी Itava Pilot Project के अंतर गताता है ठीक है तो हमने आज दो कारिकरम को देख ले Itava Pilot Project और गुडगाव प्रोजेक्ट और अगे फिर हम आगे जो और कारिकरम में इздनको डिस्कस करेंगे तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए प्लीस लाइक, शेयर, कमेट और सस्क्राइब करना ना आपने मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिवाए